Aam Admi Party की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। ED के सामने हाजिर होने से Kejriwal बच रहे हैं, लेकिन सवाल है कि Kejriwal ED से कब तक बचेंगे, क्योंकि Kejriwal पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है और ED एक्शन में है। वहीं ED की कार्रवाई को देखते हुए Kejriwal नरम पड़ते दिख रहे हैं। दरअसल ED ने शराब नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Kejriwal को पूछताछ के लिए आज फिर बुलाया था, लेकिन Kejriwal इस बार भी ED के सामने पेश नहीं हुए और ED के तीसरे समन का जवाब देते हुए Arvind Kejriwal ने ED को पत्र लिखकर बताया है कि आज वो ED के दफ्तर नहीं जाएंगे। वहीं ED के समन पर Aam Admi Party का कहना है कि Kejriwal ED की जांच में सहयोग करने को तैयार हैं, लेकिन एजेंसी का नोटिस अवैध है। उनका इरादा अरविंद Kejriwal को गिरफ्तार करना है, वो उन्हें चुनाव प्रचार से रोकना चाहते हैं। वहीं Kejriwal द्वारा ED के समक्ष पेश नहीं होने पर BJP ने कहा है कि पहली बार जब Kejriwal घबराए तो उन्होंने चुनाव प्रचार का बहाना दिया और Kejriwal ने दूसरी बार कहा कि मैं विपासना योग के लिए जा रहा हूं, लेकिन आज ये उम्मीद की जा रही थी कि यदि अरविंद Kejriwal में थोड़ी भी मर्यादा बची है तो वो जाएंगे और सवालों का जवाब देंगे, लेकिन दूध का दूध और शराब का शराब हो जाने दिया। वहीं इस खबर में आगे आपको ये भी बताएंगे कि कैसे ED ने Aam Admi Party के नेता के खिलाफ की है बड़ी कार्रवाई और कैसे आपके लिए ED से बचना हो गया है मुश्किल। इस खबर में आगे आपको ये भी बताएंगे कि ED की कार्रवाई से कैसे Kejriwal झुक गए हैं और कैसे Congress ने भी Kejriwal को दिया है करारा जवाब। तो बने रहिए खबर में अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
Aam Admi Party के ऊपर लग रहा है कि ED काल चल रहा है, जिसे देखो वो फंस रहा है ED की जांच में। एक के बाद एक सभी विधायक, सभी नेता और खुद मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal तक जांच के रडार पर है। ऐसा लग रहा है कि आपके नेता आए ही हैं सत्ता में भ्रष्टाचार करने, जिसे जहां मौका मिला उसने वहीं भ्रष्टाचार किया। जल में घोटाला हो, शराब में घोटाला हो, दवाई में घोटाला हो या फिर जमीन में घोटाला हो, हर नेता भ्रष्टाचार में लिप्त दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि अरविंद Kejriwal ने भ्रष्टाचारियों की एक टोली जमा की थी और सबको आदेश दिया है कि भाई सब भ्रष्टाचार करो और अपनी और पार्टी की जेब में पैसा डालो। इस कारण पार्टी के पांच नेता जेल में पहुंच गए। एक तो नंबर दो के नेता हैं मनीष सिसोदिया, उसके बाद Kejriwal के एक और साथी Sanjay Singh भी सलाखों के पीछे पहुंच गए। लेकिन अब भी पार्टी की टेंशन कम नहीं हुई है। अब खुद पार्टी के मुखिया अरविंद Kejriwal पर ED की कार्रवाई का खतरा मंडरा रहा है, लेकिन उससे पहले पार्टी के एक और नेता पर ED ने कार्रवाई की है, जिससे आपकी नींद उड़ गई होगी। Aam Admi Party के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal से ED शराब घोटाले से जुड़े केस में पूछताछ करना चाहती है, लेकिन आप अभी इस मुश्किल से उबरी नहीं कि अब ED ने अब पार्टी के एक विधायक पर ताबड़तोड़ एक्शन लिया है, जिसके बाद ऐसा लग रहा है कि Aam Admi Party एक साथ दो मुसीबतों में फंस गई है। मंगलवार को ED की टीम ने आपके विधायक Amanatullah Khan से जुड़े कई ठिकानों पर छापेमारी की है।
दिल्ली वक्फ बोर्ड में गड़बड़ी कर नियुक्ति करने के मामले में ED ने फिर से दिल्ली में आप विधायक से जुड़े चार पांच ठिकानों पर रेड डाली है। खबर के मुताबिक सूत्रों ने कहा है कि ये raid prevention of money laundering act के तहत डाली गई है। ED अधिकारियों ने कहा कि करीब चार पांच ठिकानों पर छापेमारी हुई है। Amanatullah Khan ओखला विधानसभा सीट से विधायक हैं। उनचास साल के Amanatullah Khan के ठिकानों पर ED ने पिछले साल अक्टूबर के महीने में भी छापेमारी की थी। नवंबर के महीने में ED ने आप विधायक से जुड़े तीन लोगों को भी इस केस में गिरफ्तार किया था। ED का आरोप था कि आप विधायक Amanatullah Khan ने दिल्ली वक्फ बोर्ड के कर्मचारियों की नियुक्ति के बदले मोटी रकम ली गई और इन पैसों से खान के सहयोगियों के नाम पर दिल्ली में संपत्तियां खरीदी गईं। एजेंसी ने अपने एक बयान में कहा था, इस केस में ये छापेमारी अक्टूबर में दिल्ली वक्फ बोर्ड में अवैध तरीके से नियुक्तियों और Amanatullah Khan के बोर्ड अध्यक्ष रहते हुए वक्फ बोर्ड की संपत्तियों को गैरकानूनी तरीके से लीज पर दिए जाने को लेकर की गई है। साल 2018 से 2022 के बीच इस अपराध को अंजाम दिया गया है। तो देखा आपने कैसे Aam Admi Party के नेता एक एक कर ED के रडार पर आते जा रहे हैं। जो पार्टी अपने आप को कट्टर ईमानदार कहती थी, उसके ज्यादातर बड़े नेता भ्रष्टाचार के आरोप में बुरी तरह से फंस गए हैं। Loksabha चुनाव से पहले विपक्षी दल PM Modi की मजबूत छवि से मुकाबला करने के लिए एकजुट हुए हैं, लेकिन विपक्षी दल एक दूसरे को ही एक्सपोज करने में लगे हुए हैं। Congress और Kejriwal में फिर से एक बार जंग छिड़ गई है। दोनों ही दल इंडिया अलायंस के घटक हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि पंजाब में Congress को हराकर आपने सरकार बनाई है, जिसकी वजह से दोनों ही दल आमने सामने हैं। तीखे वार पलटवार का दौर जारी है। दोनों ही दल एक दूसरे पर गिरी हुई राजनीति कर रहे हैं। जिस आपने Congress को दो राज्य में सत्ता से बेदखल कर दिया, उस Congress को आप फूटी आंख नहीं भाती है। दोनों ही दल एक दूसरे को खत्म करने में लगे हैं, लेकिन PM Modi के डर से एक साथ भी हैं, लेकिन आपसी खींचतान के कारण दोनों ही दल एक दूसरे को आड़े हाथों ले रहे हैं। इंडी गठबंधन के सहयोगी आप और Congress के बीच रिश्ते में खटास आ सकती है। पंजाब के सीएम भगवंत मान ने ऐसा बयान दिया जो Congress नेता को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और उन्होंने सोशल मीडिया पर ही सीएम को खरी खोटी सुना दी। साल के पहले दिन सीएम मान ने एक थी Congress वाला बयान दिया, जिस पर Congress के सीनियर नेता पवन खेड़ा ने कहा कि आप और प्रधानमंत्री के विचार कितने मिलते हैं। दरअसल सीएम भगवंत मान ने कहा था कि दिल्ली से पंजाब के बीच कोई मां अपने बच्चे को दुनिया की सबसे छोटी कहानी सुना सकती है। एक थी Congress. उनके इस बयान पर पवन खेड़ा भड़क गए। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा कि आपके और Modi जी के विचार कितने मिलते हैं, दोनों का सपना Congress मुक्त भारत का है, दोनों मुंह की खाएंगे। वैसे एक भोजपुरी पिक्चर का नाम है एक था जोकर, आपने तो देखी होगी। दोनों ही दल इंडिया गठबंधन का हिस्सा है। Loksabha चुनाव को लेकर सीट शेयरिंग पर अभी भी बात फाइनल नहीं हुई है, लेकिन जहां तक पंजाब का सवाल है वहां माहौल गरमाया हुआ है। दोनों ही दलों के कुछ नेताओं के बयान सामने आ चुके हैं जो गठबंधन के पक्ष में नहीं है।
ऐसे में ये इंडिया गठबंधन के लिए एक तरह से चुनौती भी है। लेकिन अब Congress और आपके दो बड़े नेताओं के बयान पर आने वाले समय में सियासत और भी तेज हो सकती है। गौरतलब है कि पंजाब और दिल्ली दोनों जगह Aam Admi Party की सरकार है, वहां आपकी पूरी सियासत ही Congress विरोध के धरातल पर उभरी है। आपने विधानसभा चुनावों में Congress को सत्ता से बेदखल कर दिया था। ऐसे में साल की शुरुआत में ही इस तरह की तल्खियां विरोधियों को हमला करने का मौका दे देती हैं। ऐसे में विपक्षी दल PM Modi से कैसे मुकाबला करेंगे, ये समझ से परे है। बीते कई सालों से Congress Rahul Gandhi को लॉन्च करने की कोशिश कर रही है, लेकिन अब तक Rahul Gandhi की सियासी लॉन्चिंग नहीं हो पाई है। और अब Loksabha चुनाव से पहले Rahul Gandhi के खिलाफ Congress में ही आवाजें उठने लगी हैं। Rahul Gandhi देश के लोगों को अपने साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन Congress के नेता ही उनका साथ छोड़ते जा रहे हैं। अब Congress के भीतर स्वामी भक्ति को लोग चैलेंज करने लगे हैं। Congress के दिग्गज नेता जो Rahul Gandhi की चरण पादुका कथित तौर पर ढो रहे हैं, जैसा BJP आरोप लगाती है, अब वही बात Congress के नेता भी कहने लगे हैं। Rahul Gandhi की खिलाफत अब Congress के बड़े नेता घर के भीतर ही रहकर करने लगे हैं। Congress के नेता दिग्विजय सिंह केंद्रीय मंत्री के अलावा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और Rahul Gandhi के वो सबसे नजदीकी सलाहकारों में से एक हैं। Rahul Gandhi ही नहीं, उन्हें पूरी गांधी फैमिली खूब भाव देती है, लेकिन दिग्विजय सिंह के विधायक रह चुके भाई लक्ष्मण सिंह Rahul Gandhi को कोई भाव देने के मूड में नहीं दिखते हैं। उनका कहना है कि Rahul Gandhi Congress के एक सामान्य कार्यकर्ता हैं, उन्हें इतना भाव मीडिया क्यों दे, मैं तो उन्हें बड़ा नेता मानता ही नहीं, आप भी मत मानिए। लक्ष्मण सिंह अपनी साफगोई के लिए जाने जाते हैं, हालांकि अपने बयानों की वजह से वो विवादों में भी रहे हैं। इस बार उन्होंने मीडिया से बातचीत में Rahul Gandhi के लिए ऐसी बात कह दी है जो शायद ही किसी कांग्रेसी को पसंद आए। Congress के अंदर की खींचतान और गुटबाजी को लेकर भी लक्ष्मण सिंह मुखर रहे हैं, लेकिन इस बार उन्होंने अपने बयान से अपनी ही पार्टी के लिए मुसीबत खड़ी कर दी। इस बार उन्होंने Rahul Gandhi की हैसियत बताई है। इस पर एमपी में Congress नेताओं की घिग्गी बंध गई है। लक्ष्मण सिंह ने कहा है कि Rahul Gandhi न तो पार्टी के अध्यक्ष हैं और न ही कोई बड़े नेता, वो सामान्य सांसद हैं जैसे पार्टी के दूसरे और भी सांसद हैं। बता दें कि लक्ष्मण सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान मीडिया ने Rahul Gandhi की उन चिंताओं जिसमें Rahul Gandhi संसद में बोलते समय कैमरा घुमा दिए जाने का आरोप लगाते हैं पर सवाल पूछा था। साथ ही जन्म के आधार पर प्रिविलेज्ड होने के मामले पर भी सवाल पूछा था। इस सवाल के जवाब में लक्ष्मण सिंह ने अपने दिल की बात कही। लक्ष्मण सिंह ने कहा कि Rahul Gandhi एक सांसद हैं, वो अध्यक्ष नहीं हैं और एक Congress के कार्यकर्ता हैं। इसके अलावा Rahul Gandhi कुछ नहीं है।
Rahul Gandhi को इतना हाईलाइट आप लोग भी मत करिए, ना हम करें। Rahul Gandhi एक सांसद हैं, जैसे अन्य सांसद होते हैं। कोई जन्म से नहीं हो जाता, अपने कर्म से होता है। Rahul Gandhi को आप इतना बड़ा नेता मत मानिए, मैं तो नहीं मानता हूँ। साधारण सांसद हैं, उनको हाईलाइट करें या ना करें, मुझे कोई समस्या नहीं है। बता दें कि दिग्विजय सिंह के भाई लक्ष्मण सिंह अक्सर अपनी अलग राय के लिए जाने जाते हैं। एक बार उन्होंने कहा था कि ज्योतिरादित्य सिंधिया की बहुत याद आती है, अगर वो पार्टी में होते तो पार्टी की ये हालत नहीं होती। इसके अलावा इससे पहले वो ये भी कह चुके हैं कि किसानों की कर्ज माफी संभव नहीं है, Rahul Gandhi को वादा ही नहीं करना चाहिए था। ED और सीबीआई की कार्रवाई से Aam Admi Party बैकफुट पर है। पार्टी के तीन बड़े नेता जेल जा चुके हैं और अब Kejriwal पर भी गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। ऐसे में पार्टी में हलचल तेज हो गई है। Kejriwal भी अब समझ गए हैं कि उनकी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। ऐसे में Loksabha चुनाव 2024 से पहले Arvind Kejriwal के सुर बदले से लग रहे हैं। Kejriwal समझ गए हैं कि अब उनके लिए एक कदम पीछे हटने में ही भलाई है। जो Arvind Kejriwal अभी तक Congress और इंडी अलायंस के बाकी घटक दलों को आंख दिखाते थे, उनके सुर अचानक से बदल गए हैं। वो कहने लगे हैं कि हमें जितनी सीटें मिलेंगी उतने पर जीतने का प्रयास करेंगे। यही Kejriwal अभी कुछ दिन पहले तक कह रहे थे कि हम पंजाब और दिल्ली की सभी सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। क्या Arvind Kejriwal के मन में खौफ हो चला है कि ज्यादा बतौलेबाजी की तो इंडी अलायंस वाले हमें भी छोड़ देंगे, तो ना हम घर के रहेंगे ना घाट के। तभी शायद Kejriwal साहब ने सोचा होगा कि झुकने में ही भलाई है, नहीं तो पता चला विपक्ष ने भी साथ छोड़ दिया तो हमारी लुटिया ही डूब जाएगी। Aam Admi Party के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने पार्टी के नेशनल एग्जीक्यूटिव और बारहवीं नेशनल काउंसिल की बैठक की अध्यक्षता की। वर्चुअल माध्यम से हुई दोनों बैठकों में देश भर के पार्टी पदाधिकारियों ने हिस्सा लिया। दिल्ली सीएम अरविंद Kejriwal ने बैठक में दावा किया कि पिछले बारह साल में Aam Admi Party को अभूतपूर्व सफलता मिली है। पार्टी ने वो काम करके दिखाया है जो पचहत्तर साल में भी दूसरी पार्टियां नहीं कर पाई। Kejriwal ने कहा कि देश में पहली बार लोगों को इन पार्टियों का एक सही विकल्प मिला और लोगों को काम की राजनीति पसंद आने लगी। Kejriwal ने कहा कि आपने 10 साल में ही राष्ट्रीय राजनीति में बहुत प्रभावशाली दस्तक दी है। देश में पहली बार विरोधी दल स्कूल अस्पताल पर बात करने को मजबूर हुए हैं। अब तो इन लोगों ने हमारा गारंटी शब्द और मैनिफेस्टो भी चुरा लिया है। अब ये लोग भी Modi की गारंटी और Congress की गारंटी कहने लगे हैं। इन लोगों ने जनता को गारंटियां तो दी, लेकिन किसी ने पूरी नहीं की, क्योंकि इनकी नीयत ठीक नहीं है, जबकि हम अपनी सारी गारंटी पूरी कर रहे हैं। इस दौरान Kejriwal ने यह भी कहा कि हमारे जो पांच नेता जेल में हैं वो हमारे हीरो हैं और हमें उन पर बहुत गर्व है। अगर आप बच्चों को अच्छी शिक्षा देने और गरीबों का मुफ्त में इलाज कराने की बात करेंगे तो जेल जाना ही पड़ेगा और हमें इसके लिए तैयार रहना होगा।
इसके अलावा Kejriwal ने सभी अटकलों पर विराम लगाते हुए साफ कर दिया है कि Loksabha चुनाव में Aam Admi Party विपक्षी इंडी गठबंधन का हिस्सा है। Kejriwal ने कहा कि हमें सीट शेयरिंग में जो जो सीटें मिलेंगी उन सीटों पर हमें अच्छे से चुनाव लड़ना है और हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि हम वो सारी सीटें जीतें। जिन राज्यों में Aam Admi Party Loksabha चुनाव लड़ रही है उन राज्यों के पार्टी के वॉलंटियर्स जहां चुनाव लड़ेंगे वहां आकर मदद करेंगे। तो आपने देखा कि कैसे Kejriwal के तेवर अब नरम पड़ गए हैं। पहले Kejriwal Congress को आंख दिखा रहे थे और कह रहे थे कि दिल्ली और पंजाब में Aam Admi Party ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर चुनाव लड़ेगी, लेकिन अब कह रहे हैं कि जो सीटें Aam Admi Party को मिलेंगी उस पर हम जीत दर्ज करने पर फोकस करेंगे। दोस्तों, BJP की राजनीतिक चाल को समझना Congress के लिए मुश्किल बात हो चली है। BJP कब क्या राजनीतिक स्टंट करेगी Congress को समझ में ही नहीं आ पाता है। Congress हल्ला गुल्ला करते ही रह जाती तो उधर BJP पलक झपकते ही मैदान मार ले जाती है। Congress बैठक करने में व्यस्त रह जाती है तो BJP Congress से कई कदम आगे निकलते हुए मैदान जीत कर बैठ जाती है। Congress की राजनीति पार्टी की उम्र की तरह ही पुरानी हो चली है, तो वहीं BJP का राजनीति करने का तरीका आधुनिकता के साथ ही सिद्धांतवादी भी है। राजस्थान में एक बार फिर से BJP ने चौंका दिया है। पहले राजस्थान जीतकर Congress को राजनीतिक वनवास पर भेजा और जिस एक सीट पर चुनाव स्थगित हो चुके थे वहां के BJP प्रत्याशी को पहले ही मंत्री पद की शपथ दिला दी और Congress को एक नए चक्रव्यूह में उलझा कर रख दिया। और अब Congress के पास छाती पीटने के अलावा कोई चारा नहीं बचा है। राजस्थान में सरकार के गठन के 27 दिन बाद शनिवार को भजनलाल शर्मा मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ। प्रदेश में शनिवार को कुल 21 विधायकों और एक प्रत्याशी ने मंत्री पद की शपथ ली। साथ ही 12 विधायकों ने कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली। इस दौरान जो सबसे ज्यादा चर्चा में रहे हैं वो हैं श्री करणपुर विधानसभा से BJP प्रत्याशी सुरेंद्र पाल सिंह। दरअसल करणपुर विधानसभा सीट पर 5 जनवरी को चुनाव होना है, लेकिन चुनाव से पहले ही BJP के प्रत्याशी सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को भी मंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई। BJP के इस कदम के बाद Congress ने सवाल उठाए हैं। साथ ही Congress ने दावा किया है कि देश में ये पहला मामला है। हालांकि राजस्थान प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने BJP के इस कदम पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने एक्स पर लिखा कि BJP का अहंकार सातवें आसमान पर है। BJP ने चुनाव आयोग को ठेंगा दिखाकर आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन करते हुए श्री करणपुर से BJP प्रत्याशी श्री सुरेंद्र पाल टीटी को मंत्री पद की शपथ दिलाई है। देश में ये पहला मामला है जब चुनाव से पूर्व BJP ने अपने प्रत्याशी को मंत्री बनाया है। Congress इस मामले को चुनाव आयोग के संज्ञान में लाकर कार्रवाई की मांग करेगी। BJP भले ही मतदाताओं को प्रलोभन दे, लेकिन श्री करणपुर के सीट Congress पार्टी बड़े अंतर से जीतेगी। मालूम हो कि राजस्थान में 200 विधानसभा सीट में से 199 सीटों पर ही चुनाव हुए थे, क्योंकि श्री गंगानगर जिले की करणपुर सीट पर Congress के प्रत्याशी गुरमीत सिंह कुन्नर का निधन हो जाने के कारण यहां पर चुनाव टाल दिए गए थे। ऐसे में अब 5 जनवरी 2024 को करणपुर सीट पर उपचुनाव हो रहे हैं, जबकि 8 जनवरी को चुनाव परिणाम आएगा। इस सीट पर BJP ने सुरेंद्र पाल सिंह को उम्मीदवार बनाया है, लेकिन उससे पहले ही सुरेंद्र पाल सिंह टीटी को BJP ने भजन लाल शर्मा सरकार में मंत्री बना दिया। राजस्थान Congress के पास अब गंवाने के लिए कुछ नहीं है और जिस एक सीट का बढ़ाने का मौका था Congress के पास, उसे भी Congress के हाथ से BJP ने छीन लिया है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।